मेरी तबीयत बहुत बिगड़ गई। मुझे Migraine की तकलीफ़ होने लगी, मुझे बैक पेन होने लगी, पेट में दर्द रहने लगा और पैरों में कंपन शुरू हो गया। तो मैंने एक दिन डॉक्टर से पूछ ही लिया, डॉक्टर साहब मुझे हुआ क्या है? Why I am not getting good? तो उन्होंने कहा आपकी जो बीमारी है ये साइकोसोमेटिक है। लेकिन उस समय एक वाइब्रेशंस होती है ना, वो डॉक्टर की वाइब्रेशंस मुझे बता रही थी इनके पास में मेरा इलाज नहीं है। हाईएस्ट लेवल पे जिस डॉक्टर से मैं मिला हूँ, क्योंकि इससे ऊपर तो अब डॉक्टर भी नहीं बचा है। तो जब वो विफल होते हुए नज़र आए तो मुझे समझ आने लगा कि विज्ञान भी कहीं न कहीं पे रुक जाता है, उसकी भी कहीं एक सीमा है। की तरफ झुकाव करने लगा। 15 दिनों में मेरी सारी की सारी बीमारियाँ धुआँ हो गईं। कुछ ऐसा हुआ कि घर के जो आपसी मन-मुटाव थे, उसकी वजह से पूजा डिप्रेशन में जाने लगी और एक बहुत बड़ा हादसा हो गया। एक मिसकैरेज हो गया एक बच्चे का।
नमस्कार दोस्तों, pmc hindi के खास कार्यक्रम aatma ki yatra में आप सभी का स्वागत है। आत्मा अपने निखार के लिए, अनुभवों के लिए धरती पर जन्म लेती है, शरीर धारण करती है। उसी के लिए वो अपने माता-पिता भी चूज़ करती है, परिस्थितियां भी चूज़ करती है, जिसके माध्यम से वो अनुभव लेकर अपने को और अच्छे तरीके से निखार सके, समझ सके और जीवन का उसका क्या लक्ष्य है उसको पूरी तरह से समझ पाए। आज हम मिलेंगे डॉक्टर Dhiren Sareen से, जो कि Senior Pyramid Master हैं और पिछले 2015 से आनापाना सती dhyan से जुड़े हुए हैं। Dhiren Sareen जी जीवन में एक naturopathy के डॉक्टर भी हैं। कैसे उनके जीवन में परिवर्तन आया, उन्होंने मेडिकल विज्ञान के साथ-साथ spirituality ज्ञान को भी सीखा, समझा, कैसे प्रकृति के साथ मिलकर हम अपनी नेचर के साथ नेचुरल प्रोसेस में कैसे आगे बढ़ सकते हैं, तो उन्हीं से जानते हैं उनकी सुंदर यात्रा को। स्वागत करते हैं धीरेन्द्र जी आपका aatma ki yatra कार्यक्रम में।
नमस्कार जी।
एंड बहुत ही सुंदर आयोजन आज का कार्यक्रम जो रखा गया है। मुझे उम्मीद है कि यहाँ मुझे भी सरलता से अपने जीवन को अध्ययन करने का एक मौका जो आप लोगों ने दिया है और हमारे साथ में जुड़े हुए जो हमारे सब के सब व्यूअर्स हैं उनको भी काफ़ी कुछ इसमें समझने को मिलेगा। और मैं तो ये मानता हूँ कि जीवन में कहीं ना कहीं पे हम जो अनुभव लेते हैं और हमारी यात्रा आगे बढ़ती है, इसमें आध्यात्मिक जब एक दृष्टिकोण आता है तो बहुत सारा परिवर्तन, सोच समझ पूरी तरह से बदल जाती है। और आज मैं जो अपने आप का जीवन देखता हूँ और जो मैं पहले अपने आप को जानता या समझता था, उसमें बहुत अंतर आ गया।
धीरेन सरीन जी, जैसा कि हम सब जानते हैं कि शरीर धारण करने के लिए हमें जन्मदाता माता पिता का माध्यम चाहिए, तो हम आपसे जानना चाहते हैं कि आपके माता पिता कौन थे और आपका कहाँ जन्म हुआ।
मेरे माता-पिता पंजाब से और मैं वहीं पे जन्म हुआ है और उन्हीं के साथ में मैंने काफ़ी कुछ सीखा, समझा, बहुत सारे संस्कार लेकर के। और मेरी माता जो है वो बहुत ज़्यादा धार्मिक और बहुत ज़्यादा पूजा पाठ में मानने वाली और मेरे फादर भी बहुत ज़्यादा शांत चित्त मैं कहूँगा, क्योंकि उन, उनका स्वभाव बहुत ही शांत था और वो हमेशा मूर्ति पूजन में इतना नहीं मानते थे। उनकी सारी की सारी आर्यन समाज में रह कर के उनकी ग्रूमिंग हुई हुई थी, तो उनका सोचना समझना थोड़ा सा अलग चलता था। और मेरे पिताजी का नाम नरेश, तो वो वैसे ही राजाशाही जीने में मानते थे, और माताजी का नाम मुंची सरीन। दोनों ने मिलकर के मुझे जो कुछ सिखाया, मुझे लगता है उसके बिना जो मैं आज बना हूँ वो संभव नहीं था। एक बैकग्राउंड में जैसे होता है ना, पहले आपकी तैयारी होती है, कच्ची मिट्टी को तैयार किया जाता है, तो वो तैयारी मेरी बहुत कम आयु से होनी शुरू हो गई। और हमेशा स्कूलिंग में भी मैं हमेशा आगे बढ़ता गया उसी सब संस्कारों के माध्यम से। अपनी लाइफ में हमेशा एक्सेल, क्योंकि जब आपका शांत स्वभाव होता है और प्रवृत्ति में कहीं ना कहीं पे कोई ना कोई एक सोर्स से कनेक्ट होने की आपको जब संस्कार मिलते हैं, अब वो सोर्स बाहर है या अंदर, ये सब मुझे उस समय पता नहीं था, लेकिन कच्ची मिट्टी तैयार होनी शुरू हो गई थी।
धीरेन जी, हम जानना चाहते हैं कि जैसे आपका बचपन शुरू हुआ, आपका अपना स्वभाव कैसा था?
हाँ, ये बड़ा ही अहम है क्योंकि अ, इस स्वभाव को लेकर के मुझे बहुत कंप्लेंट सुननी पड़ी। अ, लगता तो यही है कि बड़ा नॉटी होगा, लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं था। मैं बहुत ही शांत स्वभाव का था। अपनी क्लास में हमेशा एकेडमिकली बहुत उन्नत था, बहुत आगे था, हमेशा ही ऑलवेज़ नंबर 1। और कंप्लेंट जब भी पेरेंट टीचर मीटिंग होती, मेरी मम्मी वहाँ जाते और टीचर उनको बोलते कि ये बच्चा जो है बिल्कुल शैतानी नहीं करता है, बोलता ही नहीं है, इसको क्लास में हमने मॉनिटर भी बनाया है। एंड हर जगह पे अच्छाई होती, लेकिन नॉटीपन बिल्कुल नहीं है, लेकर के बुराई भी सुननी पड़ती कि ये बोलता नहीं है, बहुत कम बोलता है और बहुत कम अ, बात करता है। तो इसमें ओपननेस होनी, दोस्त बनाने, आगे ज़िंदगी में बढ़ने के लिए एक्सप्रेशन होना, ये बहुत ज़रूरी है। और मेरी माता हमेशा मेरे पे कोशिश करती कि जानकारी कर सके कि क्यों इतना कम बोलते हो। तो तब तो मैं भी नहीं जानता था कि पिछले जन्मों का कैरी फॉरवर्ड क्या होता है, नहीं होता है। लेकिन हाँ, मैं ज़रूर समझता हूँ कि बहुत शांत स्वभाव का, पहले से ही बहुत धैर्य मेरे में, और वैसा ही मेरा नाम भी धीरेन, धैर्यवान होना बहुत ही उपयुक्त लगता है इसके सामने।
धीरेन जी ऐसा मानते हैं कि जैसे जो नाम रखा जाता है उसी के गुण जो हैं वो उस व्यक्ति में भी होते हैं। तो आपने जैसे अभी बोला कि धीरेन मतलब धैर्य रखने वाला, आपके पास बचपन में कोई और क्रिएटिविटी, आपकी रुचि किसी खेल कूद में या संगीत में
हाँ, मैं बहुत जब स्कूलिंग में था ना, तो उस समय अ, ये इतने सारे चैनल्स नहीं होते थे, तब तो रेडियो होता था और हमारा दूरदर्शन होता था।
थी?
और जिस स्कूल में मैं पढ़ रहा था अ, वहाँ पे हमारी एक टीचर हिंदी की वो दूरदर्शन में लगी थी, तो बहुत अच्छा हमें अवसर मिला। हमारे टीवी पे प्रोग्राम्स आने लगे, मैं नाच नाचने के भी अ, उसमें पार्टिसिपेट करता था और गायकी भी मेरी आवाज़ मेरी बड़ी अच्छी थी। तो सोलो प्रोग्राम्स और ग्रुप प्रोग्राम्स और ये सब में मेरी बहुत अच्छी अ, आगे मतलब जो मेरी नेचर में अ, मुझे समझ आने लगा कि मैं दिल से जो भी कर रहा था and I used to always excel, हमेशा आगे ही चला जाता था। मेरे टीचर्स हमेशा बोलते थे कि तुम अपने माँ-बाप का नाम बहुत उज्जवल करोगे, हर दृष्टिकोण से मुझे अच्छा लगा करता था। तो डेफिनेटली ये एक मेरा प्लस पॉइंट, एक यूएसपी और मुझे फिर उन्होंने debate competitions and all those kind of things. हालांकि मैं अ, बहुत ज़्यादा पहले तो अपने आप में जैसे ही लोगों के सामने जाता था तो मुझे कुछ डर लगने लगता था। एक स्टेज का फ्रेट होता है ना, फ्राइट होता है, डर लगने लगता है कि इतने सारे लोग बैठे हैं।
पर पता ही नहीं चला कब वो ग्रूमिंग होती चली गई और अ, ये वो फ़ियर अपने आप ही निकलता चला गया।
वो फियर दूर हो गया आपका।
यस।
धीरेन जी, कोई ऐसी घटना कभी घटी जिससे कि आपके जीवन में ऊपर चढ़ते चढ़ते भी कुछ हल्का सा, जैसे कहते हैं ना चांद में भी थोड़ा सा दाग आ जाता है, तो आपके जीवन में कोई ऐसी घटना जब आप आगे ही बढ़ रहे थे तो कुछ ऐसी घटना घटी?
हाँ, बिल्कुल ऐसा होता ही है परिवार के अंदर में क्योंकि मैं छोटा था और मेरा एक बड़ा भाई भी था। अ, तो मैं लाडला हो गया और क्योंकि एकेडमिकली जैसा मैंने आपको पहले ही बताया, स्वभाव से शांत था, फ़ोकस्ड था और बहुत ज़्यादा अपना एक्सेल कर रहा था। तो बड़े भाई को इसकी वजह से काफ़ी अ, सुनना पड़ता है ना घर में कि देखो बच्चा छोटा भाई कितना अच्छा कर रहा है, तुम इतना ज़्यादा क्यों नहीं करते हो? तो अ, बड़े भाई को कहीं न कहीं पे मुझे लगता था कि ये अच्छा नहीं लगता है, जब कंपैरिज़न होता है ना घर में। हालाँकि ये मेरे लिए तो फ़ायदे में ही था क्योंकि मैं तो हमेशा अच्छा ही कर रहा था, लेकिन मुझे अच्छा नहीं लगता था कि जब कंपेयर किया जाता था ना कि बड़ा भाई कम करा है, उसके नंबर कम हुआ है, आपके ज़्यादा अच्छे आए हैं। मुझे लगता है कि हर किसी का अपना एक सोल प्लान होता है, उसके हिसाब से हर एक जर्नी तय करने के लिए एक व्यक्ति ज़मीन पे उतरता है, अपने अनुभव इकट्ठे करने के लिए। तो हाँ, ये जब चल रहा था सब कुछ, तो एक समय ऐसा आया जहाँ पे मुझे ऐसा लगने लगा कि क्योंकि बहुत शौक भी होते हैं, तो भाई को खाने में बहुत शौक था, खेलने में बहुत शौक था। मैं ज़्यादा अपना फ़ोकस पढ़ाई में और खेलने में भी मैं भी अच्छा था, लेकिन मैं इंडोर गेम्स में ज़्यादा एक्सेल कर गया। तो शतरंज हो गया, कैरम हो गया, ये सब चीज़ें मुझे ज़्यादा लुभाती थीं, जहाँ दिमाग का प्रयोग ज़्यादा हो। और मेरा बड़ा भाई बहुत ज़्यादा उछलना, कूदना, एक्टिविटीज़ वो उसका स्वभाव थोड़ा उसमें ज़्यादा था। और कभी-कभी मैं ऐसा भी सोचता था कि अ, श- मेरे को कोई शौक ही नहीं है, जैसे बाहर की दुनिया मुझे ज़्यादा लुभाती नहीं है और मैं बहुत ही शांत चलता चला गया। तो कई बार अंदर से भी होता है ना आपके, जब आपके अपने ही बोलने लगते हैं कि ये तो कुछ इसका कोई रुचि नहीं है इतना ज़्यादा बाहर की दुनिया में, तो तब इतना मुझे भी पता नहीं था कि ऐसा क्यों है, क्या हो रहा है, क्या चल रहा है।
जी धीरेन जी, आपकी स्कूलिंग शुरू हो गई, और आप पढ़ाई में तो अच्छे थे, तो हम आपसे आपकी और आगे की यात्रा के बारे में जानना चाहते हैं।
हाँ, ये पढ़ाई में तो मैं हमेशा चलता गया बहुत अच्छे से, लेकिन जैसा मैंने आपको बताया ना, कोई शौक नहीं थे, ना तो खाने का कोई शौक, ना तो कपड़ों का कोई शौक, पिक्चरों का और ये सब चीज़ों का। हाँ, ठीक है, थोड़ा बहुत एन्जॉय करना अच्छा लगता था सबके साथ में, पर बहुत शांत प्रवृत्ति होना भी अपने आप में कोई अच्छी उपलब्धि, क्योंकि लोगों के साथ में मिलनसार होना भी बहुत ज़रूरी है। सबके साथ में मिलजुल करके जो आनंद है। तो यात्रा जब चलती गई तो अचानक से कुछ घर के अंदर में ऐसा दिखाई देने लगा जैसे परिवार में you know हर किसी की अपनी-अपनी अहमियत है। तो फादर के बिज़नेस में कुछ डाउन्स आने लगे और उन डाउन्स का प्रभाव मैंने देखा मेरे फादर पे। उनका नाम नरेश था, वो तो अपनी ज़िंदगी में कोई उस चीज़ को ज़्यादा स्थितियों परिस्थितियों से ऊपर भी सोचा जा सकता है। और मैंने अपने फादर को अपनी ज़िंदगी को बिल्कुल राजाशाही जीता हुआ, चाहे अप्स हों या डाउन्स हों, बिज़नेस करते थे मेरे फादर तो बिज़नेस में होता है अक्सर, लेकिन उन्हें कोई चीज़ ज़्यादा विचलित नहीं करती थी। पर इसका प्रभाव मेरी माता के स्वभाव पे बहुत आने, आ, आता हुआ मैंने देखा और इतना ज़्यादा कि वो सबके बीच में तो बोल नहीं पाती थी, लेकिन कहीं ना कहीं पे अंदर ही अंदर उसके अंदर घुटन पैदा होती थी। जब एक लेडी है ना, घर चलाने का काम है और कहीं पे अगर फाइनेंशियल चीज़ें बिगड़ जाती हैं तो बहुत सारा उसके अंदर टर्मोइल पैदा हुआ होगा। और मुझे कहना पड़ेगा कि बहुत कम उम्र में, मैं 11 साल का था तो उन्हें कैंसर हो गया और कैंसर का नाम सुनने मात्र से सारे घर के अंदर एक बहुत ही डाउन फीलिंग, एक जैसे होता है ना रोने का स्वभाव। और मुझे बहुत बुरा लगने लगा कि जब डॉक्टर्स ने बताया कि आपकी माता की उम्र जो है वो खाली 2 वर्ष, ज़्यादा से ज़्यादा वो 2 साल तक जीवित रहेंगी, तो पूरा घर सहम जाता है, अब क्या होगा। वहाँ मेरे एकेडमिक्स पे भी इफ़ेक्ट आने लगा, क्योंकि मुझे ऐसा लगता था कि अगर मदर नहीं रहेगी तो फिर मैं पढ़ किसके लिए रहा हूँ। It because she was very high inspiring for me. वो बहुत ज़्यादा मेरे साथ में मुझे पढ़ाने में भी अपना ध्यान देती थी। और हमारा एक ग्रुप फैमिली था, हमारे ताया जी का परिवार भी हमारे साथ में था, तो हमारे कज़िन्स भी, दो हमारे कज़िन ब्रदर्स भी हैं, और वो चारों को मतलब मैं, मेरा बड़ा ब्रदर और हमारे कज़िन्स चारों को उन्होंने ही पढ़ाया है हमारी माताजी ने। उनकी जब स्वास्थ्य पे गड़बड़ होने लगा तो सभी लोगों को उसका अनुभव मतलब यहाँ पता चलने लगता है कि सारे के सारे घर परिवार के अंदर में जो लोग बने हैं ना, ये कैसे हम लोग एक दूसरे को चुन कर के अपनी ज़िंदगी में सीखने के लिए हर एक चीज़ को तैयारी करने के लिए आते हैं।
तो एक जो मेन कड़ी है, वो कड़ी जब कमज़ोर पड़नी शुरू हो जाती है तो बाकी सब ब्रांचेस भी हिलने लग जाती हैं।
बिल्कुल।
तो धीरेन जी, आगे जैसे आपकी मदर की तबीयत ख़राब ही रहती थी, तो आगे आपके जीवन में और क्या प्रभाव पड़ा इसका, इसके बारे में जानना चाहती
मैं ये कहना चाहूँगा कि पहले तो जहाँ तक सब कुछ नॉर्मल था, तो ज़िंदगी में इतना क्योंकि लाड भी मैं सबसे छोटा था, कज़िन्स में भी मैं ही छोटा था, तो बहुत प्यार, लाड और सब कुछ बहुत अच्छा चल रहा था। लेकिन जैसे ही जड़ें जैसे आपने कहा ना, माता के अंदर जैसे ही परेशानी, हमारी जड़ें हिलने लग जाती हैं। और कहीं न कहीं पे जब वो कराहती थी दर्द से, तो अंदर से मेरी भी रूह काँपने लगती थी और मैं दूसरे कमरे में जाकर के रोने लगता था। अब ये स्वभाव अंदर मैंने पहली बार प्रकट होता देखा कि मैं इतना ज़्यादा विचलित होकर के और बहुत फूट-फूट के रोया करता, सिसकियाँ ले लेकर के रोया करता कि मेरी मदर जा रही है। तो ये बहुत ही ज़्यादा अंदर से हिला देने वाली एक स्थिति जो मैंने बाल्यकाल में अपने मदर की रोग की वजह से देखी और बाल्यकाल में ही मेरे साथ में ये अवस्था बनी और जब मैं 13 साल का था और उस समय मेरी माताजी की मृत्यु हो गई कैंसर की वजह से, तो एक जीवन के अंदर जैसे वैक्यूम पैदा हो गया हो, खालीपन होता है ना, जैसे कुछ समझ ही नहीं आ रहा था कि हो क्या रहा है अब, अब आगे कैसे होगा, कैसे जीवन का निर्वाह होगा। तो एक छोटा बच्चा आप सी देखिए मतलब उस समय एक मानसिक अवस्था भी उतनी नहीं होती है और मेरी बॉन्डिंग मेरी मदर से बहुत ज़्यादा थी। फादर क्योंकि बिज़नेस में ज़्यादा बिज़ी रहते थे, घर में माताओं के साथ में बच्चों की बॉन्डिंग ज़्यादा होती है। तो मुझे बहुत हिला देने वाली एक ये बात याद आई, आपको बताऊँ कि मदर की डेथ होने से मैं बहुत विचलित था और आगे की जीवन को कैसे चलाऊँगा मुझे नहीं पता था।
तो धीरेन जी, क्या इस परिस्थिति के बाद आपके शारीरिक अवस्था पे भी कुछ प्रभाव पड़ा?
हाँ, बिल्कुल इसका प्रभाव बहुत आने लगा। हालाँकि मैं पहले से भी बहुत ज़्यादा स्वस्थ तो नहीं रहता था मैं कहूँगा, पर लेकिन जब मेंटल टर्मोइल होने लगता है, आपको किसी की याद सताने लगती है, तो बहुत ज़्यादा आपकी ऊर्जा बहुत तेज़ गति से कम होने लगती है। और कई बार तो बहुत अचानक ही बैठे-बैठे रोने लग पड़ना और ये सब चीज़ें हो जाना। इसका प्रभाव हमारे पढ़ाई में भी आता है क्योंकि फ़ोकस कहीं न कहीं पे भंग हो जाता है। जब आप लो एनर्जी में होते हैं तो आप फ़ोकस्ड वे में अपने काम में आगे नहीं बढ़ पाते हैं, तो बहुत प्रभाव आने लगा और मुझे अपने आप को सँभालने के लिए बहुत जतन करने पड़े और बहुत सारे लोगों ने भी मुझे समझाया कि this is just a period in your life, it will go.
अब हम आपकी इससे आगे की यात्रा जानना चाहते हैं कि टर्मॉइल से आप आगे बढ़े और कैसे आपके जीवन में दोबारा से आपकी जो परिस्थिति थी कि आप अपनी पढ़ाई के लिए सक्सेसफुल होने लगे और आगे की आपकी यात्रा कैसे चली।
तो मुझे याद है ये वो समय था जब करीब 84 के आसपास ना बहुत रायट्स पंजाब में हुए थे और मेरे फादर का क्योंकि बिज़नेस सीमेंट का बिज़नेस था, स्टील का बिज़नेस था, तो बिल्डर्स का काम उस समय बिल्कुल ठप हो गया और फादर का बिज़नेस भी ऑब्वियसली बहुत डाउन चल रहा था और उन दिनों हम लोग शिफ्ट हो गए, दिल्ली आ गए। और दिल्ली में मेरी स्कूलिंग जो है वो डीएवी स्कूल में चल रही थी, जहाँ पे हमें पूरी तरह से मानसिक तरीके से तैयार किया जा रहा था। एक एंग्लो वैदिक स्कूल में जो पढ़ते हैं ना, तो वहाँ पे आर्यन समाज के तरफ ज़्यादा झुकाव होता है। मूर्ति पूजन में इतना मैं मानता नहीं था। लेकिन मेरी माँ क्योंकि बहुत ज़्यादा हमेशा जब उसको कराहती भी थी ना, तो वो भगवान के नाम ले लेकर के कराहा करती थी। तो मुझे हमेशा यही मन में रहता था कि इतना पूजा किया, इतना पाठ किया, तो मदर को तो कुछ फ़ायदा नहीं हुआ है। तो कहीं न कहीं पे ये मेरा धर्म के प्रति यहाँ पे झुकाव कम होता ही चला गया और जो एंग्लो वैदिक जो हमारा स्टडी था, मूर्ति पूजन से मैं बहुत बहुत ही ज़्यादा बाहर निकल गया और ढूँढने लगा कि फिर वो सोर्स कहाँ है। कई बार तो मैं आपको ये भी बताऊँगा कि स्कूल में जब मैं होता था, दिल्ली में था उन दिनों में, और हमारा न्यूक्लियर फैमिली भी हो गया था, ग्रुप में नहीं थे उस समय, हमारा जो बड़ा फैमिली था उससे भी हम लोग अलग हो गए थे। फादर ने यहाँ पे कुछ नए बिज़नेस दिल्ली में शुरू किए और उन दिनों में मैं मूर्ति के सामने खड़े होकर के, जो स्कूल में जो सन्यासियों की मूर्तियाँ, मैं रिसेस टाइम पे उनको देखता और कुछ ना कुछ मेरे को ऐसा लगता जैसे मुझे यहाँ सीखने की ज़रूरत है। और बहुत ज़्यादा अंदर से मैं अपने आप को समझने लगा और एक बहुत कम समय में जैसे मुझे ये समझ आने लगा कि द सोर्स इज़ इनसाइड, जो हमें वहाँ पढ़ाई कराया जा रहा था, जो शिक्षा हमें, हमारी एक क्लास होती थी धर्म शिक्षा की, और वहाँ हमें यही समझाया जाता था कि आप अंदर से कनेक्ट करें। तो मैं अपने अं-, अंतर मन से जब कनेक्ट करने लगा, हालांकि वहाँ बहुत सारा कुछ तो नहीं था, लेकिन वो ज्ञान इतना ही कि अपने अंतर मन से कनेक्ट करना है, तो वहाँ से अंदर से मैं बहुत शांत प्रवृत्ति में था, तो अपने आप को संभालना थोड़ा सरल बनने लगा।
धीरेन जी, आपकी पढ़ाई इस प्रकार आगे बढ़ती रही और आपने अपनी जो भी स्कूलिंग थी वो पूरी करी, और आगे की यात्रा के बारे में हम जानना चाहते हैं। चलिए।
तो आ, ये बहुत ही आ, सुखद समाचार उस समय ये हुआ कि हम लोग फिर दिल्ली से फरीदाबाद शिफ्ट हो गए। वहाँ पे भी डीएवी स्कूल था, मेरा एडमिशन वहाँ पे हो गया और हम फिर से एक बड़े परिवार में ताया जी ताई जी के साथ में रहने लगे और वहाँ मुझे बहुत अच्छा लगने लगा। फिर से कज़िन्स भी मिल गए, तो दोस्त होते हैं ना अपने घर में, क्योंकि बाहर मेरे यहाँ इतना ज़्यादा दोस्ती नहीं थी, तो घर के लोगों के साथ में मेरी बहुत ज़्यादा अच्छे से ट्यूनिंग फिर से बनने लगी और लाइफ जो रुकी हुई थी वो आगे बढ़ने लगी। समय के साथ में मैंने देखा है जो बड़े से बड़ा घाव भरने लग जाता है, तो जो छूट गया उसके आगे चलने की यात्रा में, और फिर मैं अपनी तरफ से 12वीं की तरफ जब पहुंचा और 12वीं की परीक्षा मैंने दे दी है, और आगे मुझे क्योंकि अंदर से बहुत ज़्यादा यही था कि मेरी मदर हमेशा चाहती थी कि मैं डॉक्टर बनूं और मैं एकेडमिकली भी बहुत अच्छा था, तो मैं मेडिकल की अपनी तैयारियां कर रहा था और छः महीने का उस समय मेरे पास में एग्ज़ामिनेशंस के बाद में समय भी था। तो उस समय हमारे परिवार से हमारी छोटी नानी ने कहा कि क्यों नहीं आप कुछ अनुभव के लिए, एक्सपीरियंस के लिए कुछ जॉब भी कर लेते हैं साथ-साथ में, तो आपको थोड़ा एक्सपोजर वर्ल्ड का, दुनियादारी का भी आपको थोड़ा अनुभव होने लगेगा। तो उस समय मैंने अपना रुझान मार्केटिंग की तरफ में एक अपॉर्चुनिटी मुझे मिली और मैं उस तरफ में अपना कदम बढ़ाया, ताकि एक्सपोजर से मैं थोड़ा और ज़्यादा अवगत हो सकूं, दुनियादारी को समझ सकूं। तो ये मार्केटिंग की जो लाइन थी ये बिल्कुल विमुख थी, क्योंकि आप देखिए वहाँ तो पूरे दिन बोलना है और यहाँ तो एक ऐसा व्यक्ति जिसने कुछ बोला ही नहीं है। कभी-कभी जब मैं अपने दोस्तों के बीच में कुछ बात करता तो वो बोलते कि जब बोलता है तो बड़े पते की बात बोलता है, लेकिन बोलता बहुत कम है। अब वहाँ मार्केटिंग के ऑफिस में जब मैं बहुत कम बोलता था तो उन्होंने बोला ये नहीं चलेगा, आपको लगातार बोलना पड़ेगा सुबह से लेके शाम तक। तो ट्रेनिंग होने लगी बाकायदा। हमारा जो सोल प्लान होता है उसके मुताबिक हमारी ट्रेनिंग होने लगती है, क्योंकि आगे अगर सेवा देनी है तो उसके लिए तैयारी के लिए ये भूमिका तैयार होने लगी और मैं धीमे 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 मार्केटिंग के अंदर में ढलने लगा। और एक समय आ गया जब मेरे साथ के जो मेरे दोस्त थे वो अच्छे अच्छे कॉलेजेस में एडमिशन लेने लगे और मैंने अपने परीक्षा नहीं दिए क्योंकि मैं मार्केटिंग में इतना एक्सेल कर गया because of the focus, because of my learnings, मैं काफ़ी आगा आगे चला गया और काफ़ी कम उम्र में कंपनी ने मुझे एज अ डायरेक्टर अपॉइंट कर दिया और गुजरात जो मेरी कर्म भूमि बनी, मुझे दिल्ली से उठा करके, फरीदाबाद से उठा करके और गुजरात में, अहमदाबाद में as a director, as a very young director of 17 years appoint कर दिया गया। और देखते ही देखते मेरे नीचे करीब 600 लोग, you know I was just a very young person and I had around 600 people. अब इतने सारे लोगों को, और वो सब अपनी ज़िंदगियाँ बनाते हुए आगे बढ़ रहे थे। तो ये मेरे लिए एक बहुत ही बड़ा टर्निंग पॉइंट था, क्योंकि जब मैं अपने घर से निकला था मार्केटिंग करते करते, तब सब मुझे कहते थे कि धीरेन तुमने अच्छा नहीं किया, तुम आगे बढ़ना चाहिए था, एकेडमिकली तुम बहुत अच्छे थे। और फिर जब मैं कामयाब होकर के एज अ मार्केटिंग डायरेक्टर बन कर के वापस आया, तो वही समाज के लोग मुझे कहने लगे, हमें तो मालूम ही था ये जो भी करेगा, ये पढ़ाई नहीं करके अगर उस तरफ में भी गया तो उस क्षेत्र में भी काफ़ी नाम करेगा। तो बहुत कम उम्र में मैं अपने आप में एक बहुत अच्छी उपलब्धि पे पहुंच गया। एक बड़ी उपलब्धि और भी बनी जिसको मैं यहाँ आपके समक्ष रखना चाहूँगा, क्योंकि मेरी जॉब ट्रेनिंग की थी, लोगों को सिखाना और लोगों को काम देना। तो यहीं पे मेरी भेंट, मेरी जो अर्धांगिनी, मेरी जो वाइफ, मेरी बेटर पार्ट डॉक्टर पूजा से भी मेरी मुलाकात वहीं पे ऑफिस में, वो एज अ ट्रेनी उनकी इंटरव्यू मैंने ही की थी। और उनको मैंने जब अपने यहाँ ऑफिस में रखा, वो बड़ी शर्मीली थी और वो भी बात ज़्यादा नहीं करती थी। मुझे उनके साथ में अपने स्वभाव को जोड़ते हुए बहुत अच्छा लगता था और उनकी ट्रेनिंग हुई, फिर वो करते करते उन्होंने बहुत मेहनत की, क्योंकि लड़कियों को, लेडीज़ को लीडरशिप क्वालिटीज़ बहुत जल्दी से एक्सेप्ट नहीं होता है लोगों को, जेंट्स को, और टीम जनरेट करनी थी उनको, अपनी टीम को बनाना था। बट बड़ी कुशलता से उन्होंने अपनी सभी बातों को समझते हुए और असिस्टेंट मैनेजर के लेवल पे पहुंच गई और ऑफिस में मैनेजमेंट मेरे साथ में सीखने लगी और मुझे बहुत अच्छा लगने लगा उनके साथ में समय बिताना। देखते ही देखते हमारे 8 वर्ष उनके साथ में बीत गए और एक दूसरे की लाइकिंग बहुत ज़्यादा थी। एक दिन पूजा ने एक सवाल मुझे दे दिया क्योंकि हमारी उम्र भी थी और आगे परिवार को भी बनाने की ज़रूरत थी, तो उन्होंने कहा क्या आप मुझसे शादी करेंगे? अभी ये सवाल आते ही जैसे भूचाल आ गया हो ज़िंदगी में, क्योंकि मेरे फादर हमेशा कहते थे कि वो सिंधी परिवार से हैं, आप पंजाबी परिवार से हैं, तो दोनों के संस्कार अलग हैं, तो थोड़ा निभाने में मुश्किल आएगी। ऐसे एक लाइकिंग होना अलग बात है और जीवन का निर्वाह करना ये दूसरी बात है। तो मैंने उसे उस समय ना बोल दिया कि नहीं, मेरे परिवार वाले आपको एक्सेप्ट नहीं करेंगे, तो आप परिवार के लिए स्वतंत्र हैं, आप किसी और से अगर चाहें तो बात करके आगे अपना शादी करें। और पर न जाने क्यों उस समय बहुत ज़्यादा मेरे जीवन में फिर से एक टर्मोइल फिर से शुरू हो गई और मुझे ऐसा लगने लगा जैसे मैं आत्मग्लानि में खुद को अपने आप में ही विलेन के स्वरूप में देखने लगा कि जैसे बहुत बड़ी भूल नहीं हो जाती है हमसे कि ये तो हमने बहुत बड़ी गलती कर दी। और रात भर मुझे नींद नहीं आती, मैं करवटें बदलते रहता और इसी दौर में मेरी तबीयत बहुत बिगड़ गई। मुझे Migraine की तकलीफ़ होने लगी, मुझे बैक पेन होने लगी, पेट में दर्द रहने लगा और पैरों में कंपन शुरू हो गया। सिर की चोटी से पैर की चीची तक दर्दों से भर गया और बहुत तकलीफ़ अपने अंदर। उस समय तो पता नहीं चल रहा था कि ये क्यों हो रहा है, लेकिन आज मैं देख पाता हूँ कि जब मेंटल क्लैरिटी नहीं होती है और डिस्टर्बेंस पैदा होती है माइंड लेवल पे, इमोशनल लेवल पे, तो ये अंदर से बुनियादी तौर पे आपको पूरी तरह से हिला देती है।
तो धीरेन जी, आपकी ये सुंदर खुशखबरी कि आज पूजा जी आपकी लाइफ के अंदर सहभागिनी के रूप में है, वो समय कब आया?
मुझे याद है मैं 2 साल तक जब अपने इलाज करवाता रहा और कोई रिज़ल्ट नहीं मिल रहा था, मैं इसमें से बाहर ही नहीं आ पा रहा था, तो एक दिन मेरे छोटे भाई ने मुझे कहा कि भैया हम क्यों नहीं ऐसा करते हैं, हम लोग बड़े डॉक्टर से जाकर के दिल्ली में अपोलो हॉस्पिटल में मुलाकात करते हैं। उन दिनों मैं दिल्ली आ गया और अपने मामा जी के यहाँ पे हम लोग रहने लगे और अपोलो हॉस्पिटल में भी बात करना हो तो अपॉइंटमेंट के लिए लंबी कतार होती है। जर्मनी का डॉक्टर जिससे मेरी भेंट होनी थी, तो उस समय मामा जी की अप्रोच की वजह से, he has a good approach, तो उन्होंने कहीं से अपॉइंटमेंट दिलवाया और मैं डॉक्टरी इलाज अपना वहाँ पे लेने में दिल्ली पहुँच गया। जब डॉक्टर से मेरी बातचीत चली और 3 महीना उनके वहाँ रहते हुए मैंने इलाज करवाया, पर मैं ठीक ना हो पाया, तो मैंने एक दिन डॉक्टर से पूछ ही लिया, डॉक्टर साहब मुझे हुआ क्या है, why I am not getting good? तो उन्होंने कहा आपकी जो बीमारी है ये साइकोसोमेटिक है। मैंने ये शब्द पहली बार समझा।
साइको यानी हमारे मन के विचारों से, सोमा यानी हमारे शरीर पे उतरने वाली बीमारी है। तो मैंने तो उन्हें कहा भाई आप जो कहोगे मैं करने को तैयार हूँ, आप मेरे को एंटी डिप्रेसेंट्स दे दें या जो भी आप बताएंगे। लेकिन उस समय एक वाइब्रेशंस होती है ना, वो डॉक्टर की वाइब्रेशंस मुझे बता रही थी इनके पास में मेरा इलाज नहीं है। तो मुझे पहली बार ऐसा लगने लगा कि हाईएस्ट लेवल पे जिस डॉक्टर से मैं मिला हूँ, क्योंकि इससे ऊपर तो अब डॉक्टर भी नहीं बचा है, तो जब वो विफल होते हुए नज़र आए तो मुझे समझ आने लगा कि विज्ञान भी कहीं ना कहीं पे रुक जाता है, उसकी भी कहीं एक सीमा है, तो हमें उसके भी आगे जाने की ज़रूरत है। ये सारा का सारा दौर चल रहा था और इन्हीं दिनों में जब मैं वापस घर पहुंचा तो मेरे मामा जी ने मुझे पूछ लिया कि क्या बात है, कहीं तुम्हारा कोई प्यार का इश्क का तो नहीं है? तो जैसे किसी ने दुखती रथ पे ना हाथ रख दिया हो, और बड़े प्यार से उन्होंने पूछा, मैं उनको मना भी नहीं कर पाया। मैंने अपना दिल पूरा खोल करके उन्हें बताया कि इस तरह से मेरी एक प्रेम कहानी चल रही थी और वो अचानक से फिर रुक गई। तो मेरे मामा जी ने जैसे मेरी रीढ़ की हड्डी बन करके उस समय मुझे समर्थन दिया। वो कहने लगे तुम्हारे घर वाले मानते हो ना मानते हो, हम तुम्हारे साथ हैं, तुम्हारी शादी तो उस लड़की से ही होगी, पूजा से ही होगी, आप उनसे बात करो और आगे बढ़ो और पूछ लो कभी शादी तो नहीं हो गई है, क्योंकि तुमने ऑलरेडी दो साल से उससे बात नहीं किया है। तो मैंने जब उनसे बात किया तो उन्होंने बताया कि अब ऐसा कैसे हो सकता है, आप तो चले गए थे ना बोल करके। हालांकि उनका विवाह नहीं हुआ था, तो ये मेरे लिए खुशखबरी थी। और उन्होंने कहा, पूजा ने मुझे कहा कि अब तो आपको बात जो है अब आपने दोबारा से खोली है तो आकर के आपको माता-पिता से बात करनी पड़ेगी। और मेरे अंदर तो जैसे बहुत सारे लड्डू फूट रहे हों, मैं बहुत खुश था, आई वॉज वेरी हैप्पी। और उन्हीं दिनों मैंने दिल्ली से ही अपने पिताजी से भी बात किया तो उन्होंने भी मुझे समर्थन दिया। मुझे बात समझ आने लगा कि हम जो कुछ अपने मन में ही बुनते रहते हैं। मेरे पिताजी ने कभी भी मुझे ऊपर से ये नहीं कहा था, लेकिन अंदर से ही हमारा सोचना वो रुकावट बन के बैठा था। वो कहने लगे बेटा हम तो तुम्हारी खुशी में खुश हैं, आपको जो करना है आप कीजिए, आप बताइए, हम चलेंगे आपके साथ में। और इस तरह से फिर हम लोग पूजा के माता-पिता से बात करके आगे बढ़ने लगे।
जीवन साथी।
लाइफ में उनको भी शामिल हमने कर लिया और बहुत सुख प्राप्त होने लगा।
तो आपकी बीमारियों का क्या हुआ?
हाँ, वो बीमारियों की खोज तो चलती ही रही। पूजा ने मुझे एक तरफ से अ, बताया कि हम शिरडी जाएँगे क्योंकि वो बहुत ज़्यादा साईं बाबा में मानती थी। तो मैंने उसे बताया मैं कोई मूर्ति पूजन में इतना नहीं मानता हूँ, लेकिन उसने कहा एक वाइब्रेशन होती है, आप हमारे साथ ज़रूर चलें। और वहाँ जब मैं गया तो मुझे वो एहसास होने लगा जैसे मुझे बहुत आनंद मिलने लगा हो। और उन्होंने मेरे हाथ में एक पुस्तक रख दी, जो साईं सच्चरित्र नाम की उनकी पुस्तक है, और वो मैं लेके आया और उसका अध्ययन मैं सुबह शाम करने लगा। उस समय मुझे स्वाध्याय का इतना कोई सिग्निफिकेंस पता नहीं था। तो जब मैं शाम के समय अपने बिज़नेस से वापस लौटता तो बहुत थकान लगती, दर्दें बढ़ी हुई होती, लेकिन न जाने जब स्नान करके मैं एक घंटा वो स्वाध्याय करता तो वो एक घंटे के अंतराल में इतना आनंद अंदर उठने लगता, वो सारी की सारी दर्दें गायब हो जाती। तो अभी मैं आपको बता रहा हूँ ना, तो अंदर मेरे I am getting those goose bumps कि किस तरह से वो रोज मैं अपने अंदर एक तब्दील होता हुआ, मतलब आपके मन से ही सब कुछ हो रहा है, तो ये मैं महसूस कर पा रहा था। पर हाँ, एक खोज चल रही थी कि कोई ना कोई मेरा जो ताला है, वो जो होता है ना एक हमारी बीमारी का ताला, किसी डॉक्टर के पास तो उसकी चाबी ज़रूर है। वो तलाश मेरी जारी थी और एक दिन प्राकृतिक चिकित्सा से जुड़े हुए कुछ मास्टर्स से हमारी मुलाकात हो गई और उन्होंने प्रकृति का एक और दरवाज़ा मेरे सामने में खोल दिया। और उनकी बातों को सुनकर के मुझे बड़ा सुखद लगा कि और बहुत सारे लोगों ने उस पे जब चलित होकर के अपनी बीमारियाँ मिटाई तो मुझे भी एक होता है ना रे ऑफ होप, एक आशा जाग जाती है।
चिराग, हाँ, आपको एक चिराग मिल गया कि कैसे आप उससे उजाले में आ सकते हैं।
हाँ। और 4 साल इस दौरान बीत चुके थे अपनी बीमारियों से जूझते हुए, और जब मैं उनकी बातों को समझ करके बहुत सारी चीज़ें जो, क्योंकि I was having a medical background, मैं मेडिकल 12th तक तो वहीं तक पढ़ाई किया था, उसके बाद में मेरी पढ़ाई छूटी थी, तो वो पढ़ाई भी मेरी चालू हो गई, मैंने अपनी ग्रेजुएशन भी कर ली। शायद मेरे लिए ये सबसे मुनासिब था कि मैं naturopathy की तरफ झुकाव करने लगा, और जब मैं उस पर चलित तो होने लगा तो 15 दिनों में मेरी सारी की सारी बीमारियाँ धुआँ हो गईं। मुझे पता चलने लगा कि एक ये भी आयाम है, और इतना ज़्यादा मैं पैशनेट हो गया इस चीज़ को जानकारी करके, जिस चीज़ की तलाश मैं बाहर कर रहा था पता चला वो चाबी तो मेरे अंदर ही थी। अब मुझे कहीं ना कहीं पे अपने अंदर ही प्राकृतिक इलाज के प्रति बहुत ज़्यादा झुकाव होने लगा, और मैं सबके समक्ष वो बात को, अपने दोस्तों के समक्ष, अपने समाज के समक्ष मैं इस बात को रखने लगा कि कितना फ़ायदा हो सकता है अगर हम प्रकृति के साथ में थोड़ा जुड़ाव करें। और वहाँ हम लोगों को दस मिनट का ध्यान करना भी बताया गया। तो वो साइंटिफिक spirituality का जो मॉड्यूल था कहीं पे वहाँ मुझे प्राप्त हुआ। हालांकि वहाँ बहुत ज़्यादा spirituality तो खुल कर के नहीं प्राप्त हुआ, बट कुछ वहाँ से मुझे प्राप्त होने लगा।
आपने धीरेन जी, जैसा कि naturopathy में आप प्रकृति की चिकित्सा के साथ जुड़ने लग गए, तो आपका एक ड्रीम था, आपकी मदर का भी ड्रीम था कि आप डॉक्टर बने, तो आपने आगे का स्टेप क्या लिया कि आप और अच्छे तरीके से अपने जीवन की एक जो रूपरेखा है उसमें आगे बढ़ पाए?
तो मैंने देखा कि मैं जब अपने साथ में जुड़े हुए लोगों को ये naturopathy का ज्ञान देने लगा तो उससे उनको भी फ़ायदा होने लगा। तो जिन मास्टर्स के समक्ष मैंने ये सारा ज्ञान प्राप्त किया था, उनका कहना था कि आप इसमें एक डिग्री ले लें, एक सर्टिफाइड डॉक्टर बन के अगर आप बात को रखते हैं तो समाज ज़्यादा तवज्जो आपकी बातों को देने लगेगा और एक आपके पास में प्रोटोकॉल भी बन जाएगा कि किस तरह से आपको सही तरीके से लोगों को वहाँ तक लेके जाना है। तो मैंने, मेरा पैशन था, मेरा बिज़नेस तो पानी का चल रहा था, पानी में आ, मैं काम कर रहा था और मैं साथ-साथ में एज अ नेचुरोपैथ डॉक्टर भी, आ, मुझे याद है वो दिनों में पूजा भी मेरे साथ में क्योंकि जुड़ी हुई थी तो उन्होंने भी अपनी naturopathy की पूरी स्टडीज़ मेरे साथ में की हैं। और उसी समय पे हमारी छोटी बिटिया का जन्म भी हुआ और उसको वो सारी की सारी वैल्यूज़, you know, हम अपने घरों को चुन के आते हैं, तो बिटिया ने हमारा चुनाव किया जहां उसे ये सब कुछ बहुत यंग एज में, क्योंकि उसे तो हमने कोई दवा आज तक दिखाया ही नहीं है। आज लगभग 11 साल के हो चुकी है हमारी बिटिया, उसे हमने वैक्सीन भी नहीं दिया है, तो उसको दवा का कुछ मालूम नहीं है। उसको तो इतना ही पता है कि हमारा भोजन ही हमारी दवा है और हमें अपने मन का ध्यान रखना चाहिए। और छोटी क्लासेस में ही वो कैसे आध्यात्मिकता का प्रचार करने लगी, हमें देख कर के कितना खुशी होता है बच्चों को देख कर के ना, कि कैसे वैल्यूज़ ट्रांसफ़र होते हैं बच्चों की तरफ में। इसके लिए हमें कोई ज़्यादा जतन नहीं करना पड़ता है। आ, पर हाँ ये था कि आ, एक तरफ में spirituality थोड़ा बहुत चल रहा था और जहाँ ज़रूरत थी मैं हमेशा spirituality के बारे में ज़्यादा जानकारी करना चाहता था। और when the disciple is ready the master appears, कुछ ऐसा ही समझ सकते हैं। तो वहाँ patriji सर से हमारी मुलाकात आज से लगभग 9 साल पहले सूरत में आ, हमारा एक पिरामिड बना है नरसैया सर का, वहाँ पे हमारी भेंट उनसे पहली बार हुई।
तो आपने पति जी के साथ ध्यान सीखा, उसके बारे में हम आपके अनुभव जानना चाहते हैं।
तो patriji से जो भेंट हुई ये तो बहुत ही एक टर्निंग पॉइंट मैं आपको कहूँगा। वैसे तो आप देखिए पूरा का पूरा ट्रेनिंग जैसे हो रही हो ना कि ये मास्टर से जब मिलना था तो उससे पहले पूरा का पूरा मुझे सिखा दिया गया कि प्रकृति से जुड़ना, स्वभाव में तो पहले से ही मैं शांत था, काफ़ी कुछ मेरे को बोलना चालना बहुत कुछ आ चुका था क्योंकि मार्केटिंग पेशे से मार्केटिंग कर रहा था। और जब patriji सर से मुलाकात हुई तो उन्होंने कह कर के बिठा दिया सारे लोगों को ग्रुप में कि पाँच मिनट का ध्यान करवाना है। अब पाँच दस मिनट का ध्यान तो हम भी करते थे, हम भी बैठ गए और करते करते चालीस मिनट का ध्यान। लेकिन पहली बार मुझे ध्यान की अहमियत वहाँ पता चली, जैसे वाफ करके कुछ ऊर्जा मेरे अंदर उतर रही हो। So that was the first experience I had with the energy. वहाँ तक तो मुझे लगता है खाली आंख बंद करके, हालांकि मेरे अंदर कोई बहुत ज़्यादा उथल-पुथल पहले भी नहीं थी, पर वहाँ पे बैठ कर के काफ़ी एक नई अनुभूति होने लगी। और patriji सर से मेरी मुलाकात हुई, मैंने उनसे कहा सर आप हमें भी आशीर्वाद दें कि हमारा ध्यान अच्छा लगे। तो patriji सर ने कहा एक भगवान दूसरे भगवान को आशीर्वाद नहीं देता है। उनकी सारी बातें, हम उनके पैरों को छूना चाहते थे तो देखा वो कल्चर ही नहीं है, यहाँ तो कोई परंपरा शिष्य बनाने की है ही नहीं। वो सबको बता रहे थे कि यू आर द मास्टर, आपके ही श्वास आपके मास्टर हैं। तो ये सब बातें उनकी बड़ी अनूठी थी जो हमें उनकी तरफ और खिंचाव पैदा करने लगी। और जब उनसे मैंने मुलाकात की तो उन्होंने हाथ मिलाया, गले लगाया, जैसे एक दोस्त मिलता हो ना, मुझे एक नया मेंटोर मिल गया अपनी लाइफ में, और जो मुझे अच्छे से समझ सके और मुझे आगे की बातों को समझा करके आगे के रास्ते को प्रशस्त करने के लिए मुझे उनमें नज़र आने लगा। और पूजा को भी नज़र आने लगा जैसे शिरडी साईं बाबा ने हमें उनके साथ में मिलाया हो। तो बड़ा वंडरफुल सा एक्सपीरियंस हुआ। और patriji सर से जब हमने कहा कि आगे क्या करना है तो उन्होंने कहा कि आप लोग वापस जाओ और अहमदाबाद में क्लासेस लगाना शुरू करो। अब मैंने तो पहली बार you know ध्यान का एक चालीस मिनट का ही अध्ययन किया था। बहुत सारे हमारे व्यूअर्स भी ऐसा ही सोचते हैं, जैसा मैं भी ऐसा ही सोच रहा था कि यार पहली बार हमने तो खाली ए बी सी डी ही सीखा है। तो इस पे तुरंत जैसे अंदर की मन की बात को जायज़ा लेते हुए patriji सर ने उसी समय कहा, A for apple B for ball तो सीख लिया ना आपने, इतना ही जाकर के आप अहमदाबाद में अपने लोगों को सिखाना शुरू करो। और उनकी बात को मानते हुए हम लोग वापस लौटे और अपने घर का नाम हमने अ, साईं बाबा मेडिटेशन सेंटर रख करके हमने पहला अपना ध्यान का केंद्र अपने घर से ही शुरू किया। हमने पर्चे बनवाए और हमारी सोसाइटी में उसको बंटवा करके लोगों को आमंत्रित किया और क्लासेस लेना शुरू किया। patriji सर ने क्योंकि कहा था कि कम से कम चालीस दिन का संकल्प रख के करना ताकि आपकी ध्यान की यात्रा सुखद हो।
हम लोग सिखाते गए, लोग आते गए। अब ये सिखाने की भी एक महत्ता है, क्योंकि ऐसा मुझे नहीं पता था कि मैं कर पाऊँगा, क्योंकि एक तरफ में हमारा बिज़नेस, एक तरफ में पारिवारिक जीवन, तो समय निकालना बड़ा मुश्किल होता है शुरू-शुरू में, और वो भी घंटों घंटे। तो लेकिन क्योंकि सिखाने की बात थी और वहाँ आनंद बहुत मिलता था, तो आनंद में कब 100 दिन निकल गए, 40 दिन नहीं 100 दिन निकल गए, और 100 दिन के अंदर मुझे अपने अंदर बहुत सारा परिवर्तन नज़र आने लगा। तो जहाँ पहले गुस्सा छोटी बातों में कई बार आ जाता था, वो गुस्सा बिल्कुल शांत हो गया। और पूजा क्योंकि बहुत शॉर्ट टेम्परामेंट की थी और अक्सर बहुत कुछ बोल देती थी, तो उसका जवाब मैं भी, हमें अंदर से होता है ना कि भाई हमें भी मुंह लगा है और हम तो पुरुष हैं तो हमारी तो ज़्यादा बात होनी चाहिए। तो एक दिन वो कुछ कह रही थी और मेरे चेहरे पे बस जैसी अभी मुस्कुराहट है ना, मुस्कुराहट थी, मैं उसको देख करके मुस्कुराता रहा और मैंने कुछ भी नहीं उसको कहा। वो थक गई बोलते बोलते और वो फिर मैं अपने काम पे चला गया। और जब मैं चला गया तो रास्ते से अपने ऑफिस से मैंने उसको मैसेज छोड़ा कि आई लव यू, उसको मैसेज दिया मैंने। और पूजा का फ़ोन आया पूछने के लिए आपकी तबीयत तो ठीक है ना, इज़ एवरीथिंग ऑल राइट? <laughs> और मैं घर आया तो मुझे पता था कि बहुत सारा परिवर्तन मुझ में आ चुका है। मैंने पूजा का हाथ अपने हाथ में रखा और उसे अपने साथ में, वो लिविंग एरिया में ही हम लोग बैठे थे, उसको मैंने पूछा मैंने कहीं पे आपको क्षति पहुंचाई है और मुझे पता है, अंदाज़ा है कि मैं आपके लिए समय कम निकाल पाया हूँ और मैं आप ही के लिए तो हूँ, आप बताओ ना मुझे क्या करना है। तो जैसे सारा का सारा जो सुबह का जितना रोश था वो सारा गायब हो गया, वो गुस्सा हट गया। तो मुझे एक नया समझ में आने लगा कि जब हमारा दृष्टिकोण परिवर्तित तो होता है, जब हम अपने अंदर परिवर्तन महसूस करते हैं, तो हमारे घर में भी परिवर्तन होना शुरू हो जाता है। और वो दिन थे जब हमारे बिजनेस में भी बहुत ज़्यादा हमें सफलता प्राप्त होने लगी। तो जैसे सारा तरफ से वो होता है ना, जब घर की लक्ष्मी खुश होती है और घर में लक्ष्मी की बारिश होने लगती है, तो कुछ ऐसा अनुभव मुझे होने लगा। और एक सुखद यात्रा में मैं और आगे अपने आध्यात्मिक जीवन के साथ में बढ़ने लगा।
धीरेन जी, इतनी सुंदर यात्रा को हमने समझा और कैसे आपने अपने जीवन के अंदर ये अनुभूति करी कि एक प्यार के दो शब्द जो हैं जीवन को कैसे परिवर्तित कर देते हैं और कैसे एक सुख की अनुभूति, जो सुख कभी ना ख़त्म होने वाला सुख, उसकी ओर हम अग्रसर हो जाते हैं। तो अभी के लिए हम इतना ही रखते हैं। अभी आपसे हमें बहुत कुछ सुनना है, फिर मिलेंगे आपके साथ। तब तक के लिए आज्ञा चाहते हैं।
बहुत बहुत धन्यवाद pmc hindi और हमारे दर्शकों का, और आपने जो अपना कीमती समय निकाला आपके लिए भी बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद।
Thank you.
Thank you. दर्शकों, इस यात्रा से अभी तक हमने जो समझा कि जीवन में परिवर्तन तो आएंगे ही और परिस्थितियां भी ऐसी आएंगी, चाहे वो कठोर से कठोर क्यों ना हो, दुखद से दुखद क्यों ना हो, हमें निखारने के लिए ही आएंगी। तो हमें हमेशा साक्षी भाव से उससे हमें सीखना क्या है, हमने अभी तक इस यात्रा से समझा। धीरेन जी की सुंदर यात्रा से हमने ये समझा, सीखा। और जितना हम अपने जीवन में ध्यान को लेकर आते हैं, कैसे आप स्थिरता के ओर साक्षी भाव से आगे बढ़ते हैं और आपको अपने अंदर की जो कमियां हैं वो भी दिखाई देने लग जाती हैं, उसमें सुधार कैसे करना है ये भी दिखाई देने लग जाता है। कैसे प्यार के दो शब्द आपके जीवन में भी परिवर्तन लाते हैं और परिवार में भी पूरा परिवर्तन लेके आते हैं, आपके आसपास भी वो पूरा परिवर्तन हो जाता है। अभी हमने इतना ही जाना, परंतु अभी बहुत कुछ है जानने के लिए, क्योंकि उन्होंने जो सीखा कि प्रकृति और विज्ञान दोनों मिलकर आपके जीवन को और अच्छा कैसे बनाएंगे, तो हम आगे फिर मिलते हैं भाग दो में। तब तक के लिए हमारे साथ बने रहिए aatma ki yatra में। धन्यवाद।
एक तरफ में प्रकृति की ओर जाना और दूसरी तरफ से आध्यात्मिक जीवन को अपने जीवन में शामिल करना, तो कुछ ऐसा हुआ कि घर के जो आपसी मन मुटाव थे बड़े ब्रदर की फैमिली में और हमारी फैमिली में जो होने लगे, उसकी वजह से पूजा डिप्रेशन में जाने लगी और एक बहुत बड़ा हादसा हो गया, एक मिसकैरेज हो गया एक बच्चे का। मन की बीमारियां आज 90% से ज़्यादा हैं, उनको अगर हमें एड्रेस करना है तो अपने मन पे जागृत होना बहुत ज़रूरी बनता है। मैं अपने जीवन में इतने चमत्कार देखे हैं, कोई डॉक्टर नहीं देखा होगा। ऐसी ऐसी बीमारियां जिन्हें आज लाइलाज कहा जाता है, बिना दवा के सभी बीमारियों से मैंने निजात लेते हुए लोगों को देखा है।
pmc hindi बदले जीवन, बदले जीवन, घर घर में सत्य का दर्शन, सत्य दर्शन।